हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ATULYA RAS ONLINE CLASSES में। इस वीडियो में हम बात करेंगे Types Of Presonality यानी व्यक्तित्व के प्रकार के विषय में। दोस्तों, पिछली क्लास में हमने बात की थी व्यक्तित्व का अर्थ, शाब्दिक अर्थ, व्यक्तित्व का अभिप्राय, व्यक्तित्व की विशेषताएं और व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले कारक के विषय में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप उसको देख लीजिएगा। इस वीडियो में हम व्यक्तित्व के सारे प्रकार को देखेंगे जो भी विभिन्न विद्वानों के द्वारा दिए हुए हैं और किसी भी प्रकार का कोई भी प्रश्न जहां से पूछे जाने की संभावना है। तो चलिएगा शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले हम बात करें व्यक्तित्व का वर्गीकरण के विषय के अंदर हिप्पोक्रेटस के अनुसार जो वर्गीकरण किया गया है कि हिप्पोक्रेटस ने कितने भागों में बांटा है। तो हिप्पोक्रेटस में सबसे इम्पोर्टेंट जो बात है वो ये है कि व्यक्तित्व का सबसे प्राचीन जो प्रकारात्मक जो वर्गीकरण था वो करने वाले यही व्यक्ति थे, हिप्पोक्रेटस ही थे। ये एक ग्रीक फिजिशियन थे, चिकित्सा शास्त्री थे। इन्होंने अपनी रचना नेचर ऑफ मैन के अंदर ये वर्गीकरण प्रस्तुत किया था। यहाँ आपसे तीन प्रश्न बनते हैं कि सबसे प्राचीन जो प्रकारात्मक वर्गीकरण है वो किसने किया था, तो हिप्पोक्रेटस ने किया था। कौन थे वो? फिजिशियन थे। और उनकी पुस्तक का क्या नाम था, तो पुस्तक का नाम था नेचर ऑफ मैन, जिसके अंदर इन्होंने ये वर्गीकरण किया था। चौथा अगर प्रश्न बने तो वो ये है कि किस आधार पर किया था, तो फिजिशियन थे इसलिए इन्होंने शरीर द्रव्यों के आधार पर, शरीर में जो केमिकल्स पाए जाते हैं उन्हीं के आधार पर, शरीर द्रव्यों के आधार पर ये वर्गीकरण किया था। और ये वर्गीकरण करने के बाद में इन्होंने चार भाग बनाए थे। कितने भाग बनाए थे दोस्तों? चार भाग बनाए थे। तो प्रश्न पूछा जाए कि हिप्पोक्रेटस ने व्यक्तित्व को कितने भागों में बांटा, तो चार भागों में बांटा। और किस आधार पर बांटा, तो शरीर द्रव्यों के आधार पर बांटा। कौन सी पुस्तक में ये बात है? नेचर ऑफ मैन के अंदर बात है। और ये बताने वाले कौन थे? हिप्पोक्रेटस थे। कहाँ के थे? तो ग्रीक के ये फिजिशियन थे। पहला जो वर्गीकरण इन्होंने प्रस्तुत किया वो था काला पित्त, वो था काला पित्त वाला व्यक्ति यानी काले पित्त वाले व्यक्ति, ब्लैक बाइल कहते हैं इन्हें। ये किस प्रकार के व्यक्ति होते हैं दोस्तों? ये ऐसे व्यक्ति होंगे जो उदास होते हैं, हताश होते हैं, मंदित होते हैं और इनकी प्रकृति निराशावादी होती है। अगर ऐसे व्यक्ति हों तो हम ये मानेंगे कि काला पित्त वाले ये व्यक्ति हैं, इनमें काले पित्त की प्रधानता है, ये काले पित्त वाले व्यक्ति कहलाएंगे हिप्पोक्रेटस के अनुसार, जिन्होंने शरीर द्रव्यों के आधार पर चार भागों में बांटा था। दूसरे प्रकार की बात करें तो पीले पित्त वाले व्यक्ति इन्होंने बांटे थे, जो क्रोधी होते हैं, चिड़चिड़े होते हैं और साथ ही साथ गुस्सैल भी हुआ करते हैं। या तो चिड़चिड़े होंगे, क्रोधी होंगे और देखिए गुस्सैल होंगे। इस प्रकार के व्यक्ति जो होंगे वो पीले पित्त प्रधान वाले व्यक्ति हुआ करते हैं।
उसके बाद तीसरे प्रकार की अगर हम बात करें तो रक्त प्रधान व्यक्तित्व की बात करते हैं। ये रुधिर प्रवृत्ति वाले व्यक्ति कैसे होंगे? ये आशावादी व्यक्ति होंगे, खुश मिजाज यानी प्रसन्नचित्त रहने वाले ये व्यक्ति हुआ करते हैं। इस प्रकार के व्यक्ति रक्त प्रधान वाले व्यक्ति कहलाते हैं। चौथा प्रकार जो इन्होंने बांटा, कफ के आधार पर बांटा था, कफ प्रवृत्ति वाले व्यक्ति। ये व्यक्ति कैसे होंगे? विरक्त होंगे, संसार से लेना देना नहीं है, भाव शून्य व्यक्ति कहलाएंगे ये, और साथ ही साथ निष्क्रिय व्यक्ति होते हैं जिनको किसी चीज़ में कोई इंटरेस्ट आता नहीं है, सक्रिय भूमिका नहीं निभाते हैं किसी भी कार्य के अंदर। तो ये चार प्रकार बताए थे हिप्पोक्रेट्स ने, सबसे पहले बताए थे काले पित्त वाले, पीले पित्त वाले, कफ वाले और रुधिर प्रवृत्ति वाले। ये चार प्रकार जो थे जिनकी हमने बात की थी। येलो पित्त वाले जो क्रोधी और चिड़चिड़े या फिर गुस्सैल होते हैं, ब्लैक पित्त वाले या काले पित्त वाले जो व्यक्ति हैं वो उदास होते हैं, मंदित होते हैं, निराशावादी होते हैं। रक्त प्रधान या रुधिर प्रधान जो होते हैं वो अच्छे होते हैं, प्रसन्न होते हैं, खुश मिजाज होते हैं, सबसे बढ़िया व्यक्तित्व तो इसमें से इसी को मानेंगे। और कफ वाला ये सबसे खराब वाला रह गया क्योंकि इनमें कुछ है ही नहीं, न पॉजिटिव है न नेगेटिव है, ये देखिए निष्क्रिय प्रकार के व्यक्ति रह गए। इसके बाद हम अगले प्रकार के व्यक्तित्व की बात करें तो वो व्यक्तित्व का प्रकार है क्रेश्मर के द्वारा दिया हुआ व्यक्तित्व का वर्गीकरण। क्रेश्मर एक जर्मन मनोचिकित्सक थे। पहला प्रश्न आपका यही बनता है, कहाँ के थे? जर्मनी के थे, जर्मन मनोचिकित्सक थे क्रेश्मर। और इन्होंने जो वर्गीकरण किया वो शरीर रचना के आधार पर किया था। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, शरीर रचना के आधार पर। तो क्रेश्मर ने किस आधार पर किया था? शरीर आधार पर। शरीर आधार पर और अगर वर्गीकरण करने वाले कोई प्रमुख व्यक्ति थे तो वो थे शेल्डन। शेल्डन और क्रेश्मर दोनों ने ही जो है शरीर रचना के आधार पर बांटा था और लगभग दोनों का वर्गीकरण है वो एक जैसा सा ही है। तो देखते हैं कौन से इनके प्रकार थे जो हैं। पहला जो इनका प्रकार आता है वो आता है पिकनिक प्रकार। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट होना चाहिए कि पिकनिक प्रकार, नाम से ही याद रखिएगा आप। पिकनिक प्रकार यानी पिकनिक में देखिए क्या होता है, आनंद होता है, मौज मस्ती होती है, खाना पीना होता है, है ना। तो इस प्रकार की सारी चीज़ें यहाँ भी हमें देखने को मिलती हैं। शारीरिक दृष्टि से है तो शरीर उनका देखिए कद छोटा होता है, शरीर भारी यानी वजन ज़्यादा होता है, मोटे होते हैं, गोलाकार होते हैं, आकृति गोल होगी, गर्दन छोटी और मोटी भी होगी, अधिक चर्बी वाले होंगे, खाने पीने के शौकीन होंगे। देखिएगा वैसे ही पिकनिक वाले कौन से होते हैं, याद रखने के लिए पिकनिक में क्या होता है वापस दोहरा रहा हूँ, खेलते हैं, कूदते हैं, हंसी मजाक होती है, खाना पीना होता है, मौज करनी होती है, घूमना फिरना यानी कहीं दूर जाके ही करते हैं। तो इसी प्रकार की प्रवृत्ति भी यहाँ पाई जाती है। इन्हें गुस्सा बिल्कुल भी नहीं आता, गुस्सा बहुत कम आता है इन्हें।
और इनके शरीर की आकृति की बात करें तो लगभग ये इस प्रकार का व्यक्तित्व होता है, ऐसी इनके शरीर रचना होती है। जैसा आप चित्र में देख सकते हैं, मोटे हैं, थुलथुले व्यक्ति हैं, कद भारी है, शरीर भी इनका भारी है और ये मोटे हैं, गोलाकार है, गर्दन इनकी छोटी है, अधिक चर्बी वाले पेट निकला हुआ है, दिखाई दे रहा है। ऐसे व्यक्ति आपके आसपास भी मिल जाएंगे। ऐसे व्यक्ति हंसी मजाक अच्छे होते हैं, ठीक होते हैं, कोई बुराई इनमें नहीं है। हाँ, इनको गुस्सा नहीं आता, हालांकि जो शारीरिक गतिविधियां हैं वो इनकी थोड़ी कम रहती हैं। इन्हें साइक्लोइड या फिर गोलाकाय भी कहा जाता है। इन्हें और क्या कहा जाता है? साइक्लोइड या गोलाकाय। देखिए दोस्तों, आपके जो क्वेश्चन आने हैं वो फैक्चुअल हैं, तो आप ये नाम विशेषता याद रखिएगा, कौन से को क्या कहा जाता है। कई बार ये नाम नहीं आते हैं पिकनिक वाला, ये नीचे वाले आ जाते हैं या फिर गोलाकाय दे देता है। तो हमें किसी भी सिद्धांत या किसी भी टॉपिक की बात करें तो नाम कम से कम हमें अच्छे से याद होने चाहिए। इस प्रकार के प्रश्न पूछे ही पूछे जाते हैं। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं पिकनिक प्रकार के, वर्तमान में ही जीते हैं, वर्तमान में एंजॉय करने वाले होते हैं। तो अगला देखिएगा कौन सा प्रकार आता है। दूसरा जो प्रकार आता है वो एथलेटिक प्रकार के व्यक्ति आते हैं। जैसा आप चित्र में देख सकते हैं, एथलीट की बॉडी जो है वो फिट हुआ करती है। न तो इनका शरीर अधिक लंबा होता है और न ही अधिक छोटा, बैलेंस्ड होते हैं ये, बिल्कुल संतुलित। ऐसा इनके व्यवहार में भी हमें देखने को मिलता है। मजबूत होंगे, ताकतवर होंगे, सुडौलकाय होंगे क्योंकि एथलीट हैं। और समाज में रहने वाले व्यक्ति होते हैं, सामाजिक प्रवृत्ति के व्यक्ति होते हैं। क्रोध पर भी, अपने क्रोध पे इनका नियंत्रण होता है। व्यवहार में भी हमने कभी बात की, संतुलित यानी न तो अधिक चंचल होते हैं और न ही अधिक उदासीन होते हैं, समायोजित होते हैं। जल्दी ही लोगों से एडजस्टमेंट हो जाता है इनका। जैसे ही कोई परिस्थिति बदलती है तो उस परिस्थिति के अनुसार ये आसानी से अपने आप को ढाल लेते हैं। तो इस प्रकार के व्यक्ति अच्छे व्यक्तित्व की श्रेणी में आते हैं। इसके बाद में तीसरे प्रकार की अगर हम बात करें, एस्थेनिक प्रकार जो हैं, आप देख सकते हैं कि कैसा दुबला पतला व्यक्ति है। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं वो कमज़ोर होंगे। भाई शरीर पतला है, कमज़ोर है तो कमज़ोर ही होगा। और कमज़ोर व्यक्ति में चिड़चिड़ापन भी हमें देखने को मिलता है, छोटी छोटी बातों पर वो चिढ़ जाते हैं। दिवा स्वप्न व कल्पना में रहने वाले व्यक्ति होते हैं, यानी ऐसी कल्पनाएं जो कभी सच नहीं हो सकती, दिवा स्वप्न कहते हैं हम, मतलब ख्याली पुलाव में ही जीने वाले व्यक्ति होते हैं। सामाजिक उत्तरदायित्व से इन्हें कोई ज़्यादा लेना देना नहीं होता, नहीं निभाते हैं। इस प्रकार के व्यक्ति जो हैं वो मानसिक रोगी हो सकते हैं। इनमें मानसिक रोग होने की संभावना बाकियों से थोड़ी सी ज़्यादा रहती है। इन्हें और क्या कहा जाता है, ये नाम हमेशा याद रखिएगा, सिजोइड या लंबकाय, लंबे। आप इसको इस प्रकार से याद रखिएगा, लंबे जो व्यक्ति होंगे उन्हें गुस्सा ज़्यादा आता है, चिड़चिड़े होते हैं, कमज़ोर होते हैं, दिवा स्वप्न में रहने वाले व्यक्ति होते हैं। ये आपको मानसिक रोग की संभावना इनके अंदर थोड़ी सी ज़्यादा होती है, थोड़ी सी ज़्यादा होती है। इसके अलावा एक और जो प्रकार है, इन्होंने ही बताया था डाइप्लास्टिक।
चौथा जो प्रकार है वो डायप्लास्टिक या ओसप्लास्टिक या मिश्रित का आता है, यानी जो व्यक्ति पिकनिक नहीं है, एथलीट नहीं है, एस्थेनिक नहीं है, वो डायप्लास्टिक में आ जाएगा। ऐसा भी हम कह सकते हैं कि इन तीनों का मिश्रित रूप होता है। कौन कौन से का? पिकनिक का और इन तीनों का ही मिश्रित रूप है जो इसमें पाया जाता है। इसके बाद में हम बात करें अगले प्रकार की, जैसा शरीर के आधार पर क्रेश्मर ने बांटा था, शरीर के आधार पर ही शेल्डन ने भी बांटने का प्रयास किया था। तीन प्रकार के व्यक्तित्व इन्होंने बताए थे शरीर रचना के आधार पर। पहला जो व्यक्तित्व का प्रकार है गोलाकार या एंडोमार्फिक है। ये बिल्कुल देखिए दोस्तों पिकनिक प्रकार के जैसा ही होता है, उनकी बॉडी जो है पिकनिक प्रकार के व्यक्ति के जैसे ही मिलती होती है, जैसा हमने क्रेश्मर में देखा था गोलाकार या ये नाम जरूर याद रखिएगा, नाम जो एंडोमार्फिक, आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं, अंडे के जैसा एंडोमार्फिक है ना, पिकनिक प्रकार से मिलता जुलता। ऐसे व्यक्ति मोटे होंगे, विनोद प्रिय होंगे, हंसने खेलने वाले होंगे, प्रसन्नचित्त होंगे, खाने पीने वाले व्यक्ति होंगे। शारीरिक शिथिलता इनमें पाई जाएगी क्योंकि एक्टिव नहीं हो पाते इन इतने ज़्यादा ये। हाँ, ये सामाजिक जरूर होंगे, मिलनसारिता इनके अंदर होती है। शेल्डन ने इन्हें और क्या कहा है, ये भी नाम याद रख लेना, विसरोटोनिया। शेल्डन इन्हें क्या कहते हैं, विसरोटोनिया के नाम से भी जानते हैं। ये नाम भी इन्होंने शेल्डन ने दिया है, नाम पूछे जा सकते हैं विशेष तौर से, और ज़्यादातर नाम के क्वेश्चन आपके परीक्षाओं में आते हैं। अगले व्यक्तित्व के प्रकार की बात करें, आयताकार या मेसोमार्फिक, ये देखिएगा ये एथलीट ही होता है, जैसा क्रेश्मर ने बताया था, एथलेटिक प्रकार का ही व्यक्तित्व उसी से मिलता जुलता है। एथलीट होगा, स्वस्थ होगा, जोखिम प्रिय होगा, बहादुर होगा, साहसी होगा। ऐसे व्यक्ति को शेल्डन और क्या कहते हैं, सोमेटोटोनिया कहते हैं। शेल्डन इन्हें सोमेटोटोनिया भी कहते हैं। ये बहादुरी के काम थोड़े से ज़्यादा करते हैं, इनको ज़्यादा अच्छा लगता है। तीसरा जो प्रकार है लंबाकार या एक्टोमार्फिक है, ये एस्थेनिक प्रकार के जैसे से ही होते हैं। एस्थेनिक प्रकार हमने बात की थी, दुबला पतला व्यक्ति होता है लेकिन कुशाग्र बुद्धि होता है। यहाँ इनके देखने का ढंग थोड़ा सा अलग था, इन्होंने बुद्धि के आधार पर भी देखा, कुशाग्र बुद्धि होती है, कलात्मक होते हैं, अंतर्मुखी होते हैं, यानी अपने से ही इनको लेना देना होता है, दूसरों से लेना देना नहीं होता, बहुत ज़्यादा लोगों से मिलते जुलते नहीं हैं, इसलिए अंतर्मुखी प्रवृत्ति इनमें पाई जाती हैं। ऐसे व्यक्ति को शेल्डन क्या कहते हैं, सेरिब्रोटोनिया के नाम से भी जानते हैं, सेरिब्रोटोनिया इन्हें कहा जाता है दोस्तों। तो शरीर रचना के आधार पर क्रेश्मर और शेल्डन ने शरीर रचना के आधार पर बांटा था। दो मुख्य व्यक्तित्व हैं जो हमारी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण थे। अभी जो हम पढ़ रहे हैं पाश्चात्य दृष्टिकोण को ही पढ़ रहे हैं, उसके बाद में भारतीय दृष्टिकोण को भी हम देखेंगे। युंग के द्वारा जो वर्गीकरण किया गया है वो था मनोवैज्ञानिक वर्गीकरण, और यही आज के समय में सबसे ज़्यादा चर्चित है, सबसे ज़्यादा माना जाता है।
इन्होंने दो प्रकार के व्यक्तित्व की बात की थी, अंतर्मुखी और बहिर्मुखी। कई बार उभयमुखी भी लिखा आता है, जो दोनों में नहीं है उन्हें हम मान लेते हैं, लेकिन मुख्य जो बात आती है अंतर्मुखी और बहिर्मुखी की होती है। अगर हम अंतर्मुखी व्यक्ति की बात करें तो ऐसे जो होंगे बालक अंतर्मन में ही रहने वाले होते हैं, आत्मकेंद्रित होते हैं, यानी अपने आप पर ही केंद्रित होते हैं, इसलिए संकोची होंगे, बहुत ज़्यादा लोगों से मिलते जुलते नहीं हैं क्योंकि लज्जाशील होते हैं, एकांत प्रिय होते हैं, लोगों से नहीं मिलेंगे तो एकांत में ही रहेंगे। स्वार्थी, स्वार्थी का यहाँ जो तात्पर्य है अपनी चीज़ों से इन्हें बहुत ज़्यादा प्रेम होता है, सजग होते हैं, बहुत ही जल्दी घबरा भी जाते हैं कोई छोटी सी घटना होने पर भी। आत्मचिंतक होते हैं, तथ्यपूर्ण चिंतन ये किया करते हैं, फैक्टफुल जो थिंकिंग है वो ये किया करते हैं और साथ ही साथ रूढ़िवादी होते हैं। ये बात विशेषतः याद रखिएगा, रूढ़िवादी यानी पुराने जो रीति रिवाज हैं उनका पालन करने वाले होते हैं और ये विशेषतः सामाजिक नहीं होते, हम इन्हें असामाजिक कह सकते हैं क्योंकि इनमें सामाजिकता की भावना कम होती है। ऐसे व्यक्ति फिर क्या बनेंगे? अब ऐसे व्यक्ति वही बन सकते हैं जिन कार्यों के अंदर इस प्रकार के व्यक्तित्व की आवश्यकता हो या जिन्हें ये काम नहीं करने, जैसे बाकी लोगों से मिलना जुलना नहीं है, एकांत में रहकर करने वाले जो काम हैं वही करेंगे। जैसे कोई रचनाकार हैं या कोई गणितज्ञ है या कोई वैज्ञानिक है या कोई दार्शनिक है या फिर लेखक है, तो इन्हें पब्लिक रिलेशन की ज़्यादा कोई आवश्यकता नहीं होती, लोगों के बीच में रह के इन्हें काम नहीं करना होता, अकेले काम करना होता है। तो अंतर्मुखी व्यक्ति अकेले में जो काम करने होते हैं वही काम वो ज़्यादा किया करते हैं। दूसरे प्रकार की बात करें तो बहिर्मुखी जो व्यक्ति हैं, आप इनको अंतर्मुखी का बिल्कुल विपरीत मान के चलिएगा, व्यवहारिक होते हैं, चिंता मुक्त होते हैं। आपको अगर व्यक्तित्व का विश्लेषण करना हो तो आप किसी शादी विवाह या फंक्शन में आप देख सकते हैं, आपको दो प्रकार के व्यक्ति वहाँ पर देखने को मिलेंगे। एक तो अगर कोई रिश्तेदार आपके घर पे आया और वो चुपचाप बैठा रहता है, एक कोने में जहाँ बैठा दिया वहीं बैठा रहेगा, न कुछ खाने के लिए माँगता है न कुछ और, अगर उसको किसी ने कुछ दे दिया तो वो खा लेगा, अन्यथा वो खुद चला करके कुछ माँगता नहीं है। और कभी-कभी तो आपको बाद में ये पता चलता है कि हमारा फला रिश्तेदार जो है वो रूठ करके चला गया है क्योंकि उसको किसी ने चाय पानी या फिर खाने का नहीं पूछा, तो वो एक समस्या ही लेकर के आता है। वहीं दूसरी तरफ बहिर्मुखी जो व्यक्तित्व होता है वो बहुत जल्दी लोगों से घुल मिल जाता है, बहुत जल्दी ही सामाजिक संबंध बना लेता है, संबंध बहुत जल्दी बना लेगा। जहां अंतर्मुखी, अंतर्मुखी जो व्यक्ति होते हैं वो जल्दी से किसी से कोई रिश्ता संबंध बनाते नहीं हैं और बना लें तो फिर उसको तोड़ते भी बड़ी मुश्किल से हैं, उसको भावनात्मक ले लेते हैं। लेकिन बहिर्मुखी जब किसी फंक्शन में जाएगा तो चाचा, मामा, बुआ, ताऊ, ताई इस तरह से वो बहुत जल्दी संबंध बना लेता है। हालांकि वो सीमित समय के लिए होते हैं, बाद में उनको भूल भी जाता है। वो खुद भी खूब खाएगा पिएगा और लोगों को भी खिलाएगा, सबके साथ में मिलजुल के रहता है। वहीं अंतर्मुखी है जो एकांत में रहने वाला। ऐसे व्यक्ति तो आपने अधिकतर देखे होंगे, हो सकता है कि आपका इनसे वास्ता भी पड़ा हो। तो बहिर्मुखी इसी प्रकार के व्यक्ति होते हैं, बहुत जल्दी लोगों से घुल मिल जाएंगे, चिंता मुक्त होंगे, किसी प्रकार की चिंता नहीं करते हैं, ज़्यादा टेंशन भी नहीं लेते हैं। सामाजिक व्यक्ति होंगे, आशावादी व्यक्ति होंगे, आक्रामक होंगे, लोकप्रिय हो जाएंगे ना। लोकप्रिय तो यही रहेंगे, जब भी किसी पार्टी में जाते हैं तो उस पार्टी की शान यही लोग होते हैं। इनको बहुत सारी प्रतिभाएं भी आती हैं। ये मित्र मंडली में रहने वाले होते हैं तो खुशी रहेंगे, इसलिए खुश मिजाज होते हैं, हमेशा सृजनशील। अभी हमने बात भी की कि इनको बहुत सारी चीज़ें आती हैं, तो ये महफिल की शान बढ़ाते हैं, चुटकुले वगैरह ऐसी बहुत सी बातें इनको आती हैं बताने के लिए, जिसकी वजह से इनका फ्रेंड सर्कल जो है वो थोड़ा ज़्यादा बड़ा होता है। अब ये काम क्या कर सकते हैं, ये ऐसे काम करेंगे जो लोगों से मिलजुल के काम करना हो। जैसे कि एक टीचर है जहाँ एक्सप्लेनेशन की आवश्यकता होती है, वो ऐसा व्यक्ति हो सकता है। इसके अलावा नेता हो सकता है, या फिर कोई व्यापारी हो सकता है, या फिर वकील हो सकता है, या फिर कोई क्रांतिकारी बन सकता है। इस प्रकार के जो व्यक्ति हैं वो बहिर्मुखी व्यक्तित्व की श्रेणी में आते हैं। एक और प्रकार अगर हम बांटें कि ये तीनों दोनों में ही नहीं है तो एक तीसरा आता है उभयमुखी, यानी दोनों के गुणों का जो मिश्रण होता है ये समायोजित उनके बजाय थोड़े से ज़्यादा होंगे, क्योंकि इनमें कुछ गुण अंतर्मुखी के कुछ बहिर्मुखी के आते हैं। ये एक उचित व्यक्तित्व माना जाता है उभयमुखी व्यक्तित्व। इसके बाद हम अगले वर्गीकरण की बात करें तो वो है समाजशास्त्रीय वर्गीकरण जो किया था स्प्रेंगर ने। अगर आपसे पूछा जाए समाजशास्त्रीय वर्गीकरण किसने किया था तो वो स्प्रेंगर ने किया था, और इनकी पुस्तक का नाम क्या था ये आपको याद रखना पड़ेगा। पुस्तक का नाम था types of man. Types of man पुस्तक के अंदर रुचियों यानी जिस व्यक्ति का जिस चीज़ में इंटरेस्ट है उन इंटरेस्ट के आधार पर इसने व्यक्तित्व को छह भागों में बांटा था। कौन कौन से थे वो छह भाग? सैद्धांतिक व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति जो सिद्धांतों में रुचि रखते हैं, ऐसे जो लोग होंगे वो कवि होंगे या फिर लेखक हुआ करते हैं। इस प्रकार के जो व्यक्ति या तो कवि होंगे या फिर लेखक होंगे, सिद्धांतवादी व्यक्ति होते हैं। आर्थिक व्यक्ति वो होंगे जो अर्थ प्रधान होते हैं, आर्थिक कार्य करते हैं, व्यापारी, उद्योगपति। धार्मिक व्यक्ति वो होंगे जिनके जीवन में धर्म प्रधान होता है। ऐसे व्यक्ति कार्य भी कौन सा करेंगे जो पूजा पाठ से संबंधित है, जैसे पुजारी, पंडित, साधु हैं, वो इसी श्रेणी में आते हैं। जिनकी रुचि राजनीति में होती है वो राजनीतिक व्यक्ति होंगे। ऐसे व्यक्ति या तो नेता होंगे या कोई प्रशासनिक व्यक्ति होंगे जिनमें राजनीतिक भावना होती है। फिर उसके बाद में समाज में रुचि रखने वाले सामाजिक, ऐसे व्यक्ति समाज सेवी हो सकते हैं।
कलात्मक व्यक्ति जो होगा वो सौंदर्य प्रेमी होता है और ऐसे व्यक्ति चित्रकार, कलाकार आदि बनते हैं। इसके बाद में अगले प्रकार की हम बात करें तो कल्पनाशीलता के आधार पर थार्नडाइक ने जो है वर्गीकरण किया था। थार्नडाइक ने तीन प्रकार के व्यक्तित्व बताए थे। एक तो है प्रत्यक्ष विचारक, ये पहला जो है प्रत्यक्ष विचारक यानी वे व्यक्ति जो प्रत्यक्ष घटित होने वाली घटनाओं पर विचार बनाते हैं। प्रत्यक्ष यानी जो सामने घटना हुई उस पर विचार बनाते हैं। जैसे कि कोई पुलिस अधिकारी है, मौका नक्शा देखा, उसी आधार पर वो अपने विचार बनाते हैं। दूसरी अगर हम बात करें सूक्ष्म विचारक जो है ये गहनता से विचार करने वाले होते हैं, अवलोकन करते हैं बहुत ही गहनता से, फिर कोई विचार बनाते हैं, तो ऐसे व्यक्ति हो सकते हैं न्यायाधीश। ये कल्पनाशीलता यानी कल्पना करके हम विचार किस आधार पर बना रहे हैं उस आधार पर इन्होंने बांटने का प्रयास किया था। फिर हम बात करते हैं स्थूल विचारक। स्थूल विचारक वे होंगे जो किसी भी व्यक्ति का लाभ हानि के आधार पर आकलन आकलन करते हैं और फिर उसी आधार पर विचारों का निर्माण भी करते हैं। लाभ एवं हानि के आधार पर अपने विचार बनाते हैं, जैसे कि कोई नेता या कोई व्यापारी व्यक्ति हो सकता है। उसके बाद में हम बात करें अगले प्रकार की, अगले प्रकार की हम बात करें तो वो है भारतीय दृष्टिकोण के आधार पर। भारत में किस आधार पर बांटा गया है तो भारत में देखिएगा इसका मुख्य आधार भागवत गीता है, जिसका अध्याय चौदह और श्लोक नंबर तीन में जो गुण बताए गए थे, सत्व गुण, रजोगुण और तामसिक गुण जो बताए गए थे, उन्हीं गुणों के आधार पर है तीन प्रकार के व्यक्तित्व बताए गए, सात्विक, राजसी और तामसिक। यानी जिसमें जो गुण पाया जाएगा उसी गुण के आधार पर हम उसका नाम लेते हैं। अगर सत्व गुण ज़्यादा है तो सत्वगुणी यानी सात्विक होगा। ऐसे जो व्यक्ति होंगे वो धार्मिक व्यक्ति थोड़े ज़्यादा होते हैं, धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं, ईश्वर में आस्था रखने वाले होते हैं और दूसरों का भला करने वाले होते हैं, दूसरों की भलाई में इनकी रुचि ज़्यादा होती है। दूसरे प्रकार की बात करें तो वो राजसी व्यक्ति यानी रज गुण उनमें ज़्यादा होता है, रजोगुणी प्रधान होते हैं। ऐसे व्यक्तियों का कलर लाल होता है, सात्विक का सफ़ेद कलर होता है। व्यक्ति के कलर की बात हम कर रहे हैं। राजसी जो व्यक्ति होंगे वो कर्म प्रधान व्यक्ति होते हैं, कर्मयोगी होते हैं, बहुत ही महत्वाकांक्षी भी होते हैं, सत्या सत्ता प्राप्त करने के भी बहुत ज़्यादा इच्छुक हुआ करते हैं राजसी प्रवृत्ति के लोग, जिसमें रजोगुण प्रधान होता है। फिर तामसी प्रवृत्ति के लोग की बात करें, तामसी व्यक्तित्व जो है वो तमोगुण प्रधान होगा, जिसमें तमोगुण प्रधान होता है। ऐसे व्यक्ति का कलर जो है वो काला होता है। ऐसे व्यक्ति सुख प्राप्ति में विश्वास रखते हैं, आलस्य की प्रवृत्ति इनमें थोड़ी ज़्यादा होती है क्योंकि सुखी रहना चाहते हैं और ये कई बार अमानवीय व्यवहार भी करते हैं। अगर तामसिक गुण है तो फिर ऐसी प्रवृत्ति में देखने को मिलती हैं। इसके बाद में अगले प्रकार की हम बात करें, आधुनिक दृष्टिकोण में तीन प्रकार के व्यक्तित्व हैं।
भावुक व्यक्ति, कर्मशील व्यक्ति और विचारशील व्यक्ति। भावुक व्यक्ति, कर्मशील व्यक्ति और विचारशील व्यक्ति, ये तीन हैं, खाली नाम ही है, नाम याद रख लेंगे तो भी काम हो जाएगा। भावुक यानी जिनमें भावना प्रधान है, कर्मशील जिनमें कर्म प्रधान है और विचारशील जिनमें विचार प्रधान है। इसके बाद में हम बात करें आइजेंक ने जो व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया है, आइजेंक ने जो है चार प्रकार से बांटा है। अंतर्मुखी हम पढ़ चुके हैं वही है, बहिर्मुखी भी वही है। स्वयं विरोधी या न्यूरोटिक कौन से होते हैं? स्वयं विरोधी व्यक्तित्व वो होंगे जो हर समय हर घटना के अंदर खुद को ही जिम्मेदार मानते हैं। ये मानते हैं कि इस घटना का जिम्मेदार मैं ही हूँ, मैं ही हूँ वो व्यक्ति जिसके कारण ये घटना घटित हुई है। जबकि इसका विपरीत होता है समाज विरोधी, यो जो हर घटना के लिए समाज के नियमों को, कानूनों को जिम्मेदार मानता है, उन्हीं को गलत ठहराता रहता है, यानी जो कुछ हुआ है वो समाज के कारण होता है, उसके कारण नहीं होता है। इसके बाद में देखिएगा एक और प्रकार आता है जो टाइप ए और टाइप बी के रूप में आता है। ये दिया था फ्रीडमैन ने। फ्रीडमैन ने टाइप ए और टाइप बी के रूप में बांटा था। फ्रीडमैन का जो दिया हुआ टाइप ए है बहुत ही आसान है। इसमें जो व्यक्ति रखे गए वो ऐसे व्यक्ति थे जिनमें अभिप्रेरणा बहुत ज़्यादा उच्च होती है, बहुत हाई अभिप्रेरणा होती है इनके अंदर, हाई मोटिवेटेड होते हैं। बहुत ज़्यादा अभिप्रेरणा के कारण इनमें पेशेंस की कमी होती है और पेशेंस की कमी होने के कारण इनको लगता है कि हमेशा समय कम है और काम के बोझ से ये दबे रहते हैं। इसी कारण इन्हें लगता है कि काम बहुत ज़्यादा है और काम के बोझ से ये दबे रहते हैं और समय कम, धैर्य कम होने के कारण ये हमेशा उतावलापन के अंदर ही रहते हैं। उतावलापन इनमें बहुत ज़्यादा पाया जाता है। तो ऐसे व्यक्ति जो होंगे संवेदनशील भी होंगे, टाइप ए के अंदर आते हैं। टाइप बी क्या है? जो टाइप ए नहीं है वो टाइप बी है, यानी टाइप ए के जो बिल्कुल विपरीत व्यक्ति होगा वो इस प्रकार का व्यक्ति होगा जिसे हम टाइप बी में रखना चाहेंगे। मॉरिसन ने एक टाइप सी का सुझाव भी दिया था, सुझाव है दोस्तों, दिया नहीं है। टाइप सी कौन सा होगा? जो लोगों के प्रति संवेदनशील होता है। ऐसे व्यक्ति सहयोगी, विनीत या धैर्यशील हो सकते हैं। एक टाइप डी का सुझाव भी दिया जा चुका है, टाइप डी का, लेकिन सुझाव दिया जा चुका है, उसकी हमें विशेषता बात करने की आवश्यकता नहीं है। हमेशा की तरह इस क्लास की पीडीएफ पे आप हमारे टेलीग्राम चैनल और हमारी ATULYA RAS dot in नामक जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप हमारी रेगुलर टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहती हैं तो हमारी एंड्रॉयड एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना, इंस्टॉल कर लेना। बहुत अच्छे टेस्ट बहुत ही लो कॉस्ट पर आपके लिए उपलब्ध हैं, आप उनको दे सकते हैं और अपनी तैयारी का आकलन बड़े अच्छे तरीके से कर सकते हैं। अगली क्लास में हम बात करेंगे व्यक्तित्व को मापने के जो नियम बनाए गए हैं, जो मापने की जो विधियां बनाई गई हैं उनके विषय में बात करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना और अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना और हाँ, पास लगा बेल आइकन भी दबा देना ताकि आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहते हैं, मिलते रहेंगे। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक बने रहिए हमारे साथ। Thank you very much.